फ्रेंड्स, बाजार में बहुत ही ज़्यादा करेक्शन हो चुका है, यानी ऊपरी लेवल से देखें तो करीब 9000 पॉइंट की गिरावट हो चुकी है सेंसेक्स के अंदर, और अब यहाँ पे बड़ी गिरावट की संभावना कम हो चुकी है। लेकिन अभी भी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि रसिया यूक्रेन का युद्ध अभी भी जारी है और उस वजह से पेट्रोल डीजल की प्राइस बढ़ने की संभावना बहुत ज़्यादा है। अगर ऐसा होगा तो फिर प्राइस के साथ साथ में महंगाई भी बढ़ेगी, तो ये बाजार के लिए थोड़ा सेंटीमेंट बिगाड़ने वाली बात है। साथ में डॉलर के सामने रुपीज़ कमजोर हो रहा है और गोल्ड की प्राइस बढ़ रही है, ये कुछ चिंता की बात है। लेकिन जिस तरह से बड़ा करेक्शन हो गया तो यहाँ से अब बाउंस बैक तो लाजमी है। तो ऐसे में कुछ क्वालिटी स्टॉक में हमें दाव लगाना चाहिए जो आगे जाके हमें मल्टी बैग रिटर्न दे सके। तो आज इस वीडियो में मैं आपके लिए दो शानदार स्टॉक लेकर आया हूँ। ये ऑलरेडी मैंने पहले भी बहुत सजेस्ट किए हुए और आपको अच्छा रिटर्न भी दे चुके हैं। एक तरह से कहे तो ये आपको मल्टी बैग रिटर्न दे चुके हैं, लेकिन अभी काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुके हैं, फिर से ये दौड़ने को तैयार है। एक कंपनी डिविडेंड देने जा रही है, क्योंकि काफ़ी लोग कहते हैं कि सर हमें ऐसे स्टॉक सजेस्ट किए जो डिविडेंड देने वाली है, तो ये कंपनी डिविडेंड देने वाली है। कितना डिविडेंड है जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और एक कंपनी आपको बोनस देने जा रही है। तो ये चार स्टॉक हम साथ में इसमें डिस्कस करेंगे और उससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि किसमें आपको निवेश करना है। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बात करेंगे हम HFCL की। HFCL यह एक टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर की बड़ी मजबूत कंपनी है जो फाइबर केबल के निर्माण का कार्य करती है और टावर बिजनेस करती है। आने वाले समय में ये HFCL एक मजबूत स्टॉक बनने वाला है, क्योंकि 5G technology के लिए इसने पूरी तरह से कमर कस ली है। इंडिया के अलावा इनका बहुत सारी बाहर की कंट्रीज में भी कामकाज है और ये स्टॉक आने वाले समय में कमाल कर सकता है। कारोबार की अगर बात करें तो आज 71.55 पर इसकी प्राइस थी, जहां पे करीब 4.75% की बड़ी तेजी हमें देखने को मिली और काफ़ी समय से स्टॉक में गिरावट थी। अब यहाँ पे स्टॉक ने फिर से दौड़ना शुरू कर दिया है। इसकी प्रदर्शन अगर हम देखें तो 2100 की इसकी हाई प्राइस बन चुकी थी और वहाँ से काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हुआ। इसका 7.60 का लो भी है और फ्रेंड्स अब स्टॉक ने दौड़ना शुरू किया है। 52 वीक का लो देखें तो 23 रुपीज़ का है, इसका हाई 101 का है। अभी फिलहाल स्टॉक 70 पे मिल रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, एंट्री यहाँ पे की जा सकती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न को अगर देखें तो जून में प्रमोटर की होल्डिंग 42.05% थी, सितंबर में 41.89 हुई, दिसंबर में 39.23% की होल्डिंग हुई। तो प्रमोटर की होल्डिंग कुछ कम हुई, लेकिन इसका जो इस्तेमाल है इन पैसों का इन्होंने किया अपने शेयरों को गिरवी होने से छुड़ाने से। कंपनी ने अपने गिरवी शेयरों को छुड़ा लिया है, यानी जून में इनकी 44.72% की होल्डिंग थी गिरवी, जो सितंबर में रह गई 11.18%। दिसंबर आते आते उन्होंने पूरे अपने गिरवी शेयरों को छुड़ा लिया। ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर है कि प्रमोटर मजबूती से अपनी पकड़ कंपनी में बना रहे हैं।
एफआई की बात करें तो 2.20 परसेंट की होल्डिंग जून में थी, 3.96 की सितंबर में, दिसंबर आते थे एफआई की होल्डिंग हो गई है 7.19 की। यह आंकड़ा बहुत ही ज़्यादा चौंकाने वाला है। एफआई ने इस स्टॉक में लगातार अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाया है और ये आपको ध्यान रखना है, एफआई ऐसे स्टॉक में ही दाव लगाते हैं जो आगे जाके मल्टी बैगर बने। तो यहाँ पे एफआई की राडार पे ये स्टॉक है तो आप समझ लो ये आने वाले समय मल्टी बैगर बनेगा। डीआई की बात करें तो 0.68 परसेंट की होल्डिंग जून में थी, 0.63 हुई सितंबर में, फिलहाल 1.44 परसेंट की होल्डिंग है। तो डीआई ने भी अपनी होल्डिंग को लगभग दुगुना कर दिया है, ये बहुत ही बड़ी अच्छी बात है इसके लिए। म्यूचुअल फंड की बात करें तो 0.64 परसेंट की होल्डिंग जून में थी, 0.59 सितंबर में, फिलहाल 1.40 परसेंट की होल्डिंग है। तो म्यूचुअल फंड ने भी अपनी होल्डिंग दुगुना कर दिया है। अब आप देख लो यहाँ पे एफआई ने अपनी होल्डिंग डबल की, म्यूचुअल फंड ने कर दी और डीआई ने कर दी, तो इसका मतलब ये स्टॉक तो कमाल करेगा ही करेगा और इसको आपको इन्वेस्टमेंट करके रखना चाहिए अपने लॉन्ग टर्म के लिए पोर्टफोलियो में इसको रख ले, ये आने वाले समय आपको डेफिनेटली मालामाल कर देगा। अदर्स की बात करें तो 55.07 परसेंट की होल्डिंग जून में थी, 53.52 हुई सितंबर में, फिलहाल 52.14 परसेंट की होल्डिंग है। एक बार इसके रिटर्न को चेक कर लेते हैं तो पिछले पाँच साल के हिसाब से इसने 426 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। थ्री ईयर के हिसाब से 206 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। वन ईयर के हिसाब से 146 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, लेकिन थ्री मंथ के हिसाब से 18.56 परसेंट का निगेटिव रिटर्न है। वन मंथ के हिसाब से 11.44 परसेंट का निगेटिव रिटर्न है। वन डे के हिसाब से 3.73 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। तो पिछले तीन महीनों से इसमें करेक्शन है और बाजार में भी गिरावट हो चुकी है। अब ये स्टॉक बहुत तेज़ी से भाग सकता है, आपको इसमें दाव लगाना ही चाहिए। एक बार इसके फंडामेंटल हम चेक करेंगे तो कंपनी का मार्केट कैप 9,815.05 करोड़ रुपीज़ का है। अर्निंग पर शेयर ईपीएस इसका 2.20, price to earning P ratio 32.36 है। बुक वैल्यू पर शेयर 19.52 है। प्राइस बुक एमआरक्यू इसका 3.65 का है। प्राइस अर्निंग टीटीएम 27.44 है। आरओसी इसका 18 का है। PAT margin 5.43, dividend 0.21 percent और फेस वैल्यू वन रुपीज़ की है। तो बहुत ही मजबूत फंडामेंटल है और कंपनी लगातार आपको डिविडेंड भी दे रही है। ऐसे स्टॉक में आपको दाव लगाना ही चाहिए जहाँ पे आपको डिविडेंड भी मिलता हो और कंपनी मजबूत हो। एक बार इनके रिवेन्यू को देख लेते हैं तो दिसंबर 2020 में 1277 करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू कंपनी को मिला था। मार्च में 1391 करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू, जून में 1207 करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू, सितंबर 2021 में 1122 करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू और दिसंबर 2021 में 1215 करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू। तो अच्छा खासा कंपनी ने रिवेन्यू जनरेट किया है, भले थोड़ी सी कमी है लेकिन ओवरऑल कंपनी का रिवेन्यू मजबूती से बढ़ रहा है। बात करें प्रॉफिट की तो दिसंबर 2020 में 82.20 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट था। मार्च 2021 में 84.68 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट, जून 2021 में 87.82 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट, सितंबर 2021 में 81.59 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट और दिसंबर 2021 में 78.38 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट। तो कंपनी लगातार प्रॉफिट में है। इस बार कुछ कमी आई है लेकिन ओवरऑल कंपनी का रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन है और जिस तरह से मजबूती के साथ कंपनी 5G के लिए काम कर रही है, यह स्टॉक आपको मालामाल कर देगा। फ्रेंड्स, HFCL की बात करें तो ये सिर्फ टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर के लिए ही कारोबार नहीं करती है, बल्कि यह हमारी रक्षा क्षेत्र के लिए भी बहुत सारी सेवाएं देती है, हमारी आर्मी को बहुत सारे इक्विपमेंट बना के देती है। साथ में रिलायंस जियो के साथ में इनका बिजनेस टाइप है, रिलायंस के लिए सारे का सारा नेटवर्क बिछाने का काम यही कंपनी करती है। तो ऐसे में जहां पे फाइव जी टेक्नोलॉजी आने वाली है, इसका कामकाज बहुत बढ़ने वाला है, तो आपको इसमें निवेश करना चाहिए। मुझे लगता है पाँच साल के लिए अगर इसको होल्ड करके रखोगे तो ये वन थाउजेंड को आराम से टच कर सकता है, तो बिल्कुल इन्वेस्टमेंट करें। और ये स्टॉक मैंने आपको लगातार सजेस्ट किया है, जब इसकी प्राइस फ्रेंड्स टेन रुपीज़ के आसपास थी तब से सजेस्ट कर रहा हूँ, कम से कम हंड्रेड तक जाके आ चुका है, बहुत ही अच्छा रिटर्न दे चुका है। वापस करेक्शन में अब यहाँ से दौड़ने को तैयार है, इसमें आपको दाव लगाना चाहिए। सेकंड जो हमारा स्टॉक है वो है ट्राइडेंट लिमिटेड। ये भी मेरा फेवरेट स्टॉक है। सिक्स रुपीज़ इसकी प्राइस थी तब से मैं सजेस्ट कर रहा हूँ, ये सेवेंटी तक जाके आ चुका है, लोगों को मालामाल कर चुका है। आज की बात करें तो फिफ्टी पॉइंट टू जीरो पर इसकी प्राइस है, जहाँ पे three point zero eight percent की शानदार तेजी देखने को मिली। और फ्रेंड्स अगर हम एक साल पहले की इसकी प्राइस देखें तो थर्टीन रुपीज़ के आसपास थी, काफ़ी अच्छा दौड़ा स्टॉक और सेवेंटी तक जाके आया सत्रह जनवरी दो हज़ार बाईस को ये, और फिलहाल पचास के आसपास है, यहाँ पे एंट्री की जा सकती है। तेरह मार्च दो हज़ार बीस की प्राइस देखें तो फोर रुपीज़ के आसपास थी, यानी दो साल में ये बहुत ही अच्छा रिटर्न दे चुका है स्टॉक। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग seventy three point zero two percent थी जून और सितंबर में, फिलहाल seventy two point nine four percent की होल्डिंग है, तो मजबूत प्रमोटर की होल्डिंग है। सेवेंटी फाइव परसेंट की लिमिट है, ये बिल्कुल उस लिमिट के आसपास है, कोई भी इनका गिरवी शेयर नहीं है। एफ आई की बात करें तो one point six zero percent की होल्डिंग जून में थी, टू पॉइंट वन फोर हुई सितंबर में, फिलहाल two point four eight percent की होल्डिंग है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि एफ आई की होल्डिंग जून से दिसंबर के दौरान लगभग दुगना हो चुकी है। बात डी आई की करें तो zero point zero one percent की होल्डिंग जून और सितंबर में थी, फिलहाल zero point zero two percent की होल्डिंग हो गई है। तो डी आई ने भी अपनी होल्डिंग को दुगना कर दिया है। म्यूचुअल फंड की बात करें तो zero point zero one percent की होल्डिंग जून में थी, सितंबर में अनचेंज रही, फिलहाल zero point zero two percent की होल्डिंग हुई है। तो बिल्कुल एच एफ सी एल के जैसा यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। एफ आई ने अपनी होल्डिंग दुगना कर दी है, डी आई की होल्डिंग दुगना हो चुकी है, म्यूचुअल फंड ने भी अपनी होल्डिंग को दुगना किया है। तो ये स्टॉक तो रॉकेट बनना ही है। दिसंबर में जिस तरह से सबकी होल्डिंग बढ़ी है, ये आने वाले समय में आपको मालामाल कर देगा। और ये मैंने लगातार आपको बोला है कि इसमें आपको निवेश करना चाहिए और 50 के आसपास उसको मजबूत सपोर्ट मिल रहा है, बहुत नीचे जा भी नहीं रहा है, इतना बड़ा करेक्शन हो चुका है, फिर भी अच्छे से इस लेवल पे मेंटेन करके रखा है इस स्टॉक ने, तो यहाँ पे दाव लगाया जा सकता है। अदर्स की बात करें तो twenty five point three seven percent holding जून में थी, twenty four point eight three हुई सितंबर में, फिलहाल twenty four point five six percent की होल्डिंग है। तो सिर्फ जनरल पब्लिक की होल्डिंग घटी है, बाकी सब बड़े फंड हाउस ने यहाँ पे होल्डिंग को बढ़ाया, तो आपको दाव इसमें लगाना ही चाहिए। रिटर्न को देखें तो पिछले पाँच साल के हिसाब से five hundred thirty five percent का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, थ्री ईयर के हिसाब से सिक्स हंड्रेड फिफ्टी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, वन ईयर के हिसाब से two hundred forty six percent का पॉजिटिव रिटर्न है, थ्री मंथ के हिसाब से three point nine seven percent का निगेटिव रिटर्न है, वन मंथ के हिसाब से eighteen point zero three percent का निगेटिव रिटर्न है, वन डे के हिसाब से one point seven five percent का पॉजिटिव रिटर्न है। तो पिछले तीन महीने से यहाँ पर भी करेक्शन है और अब यहाँ पे आपको दाव बिल्कुल लगा देना चाहिए और थोड़ा थोड़ा करके निवेश करें। मैंने कहा कि आपको बाजार में अभी भी करेक्शन की संभावना बची है, तो थोड़ा थोड़ा करके एक साथ में ना लगाएं।
फंडामेंटल देखें तो कंपनी का मार्केट कैप 25,097.5 करोड़ भी हो गया है। ये कंपनी मिड कैप में आ चुकी है, पहले स्मॉल कैप थी। अर्निंग पर शेयर ईपीएस इसका 1.41 है, price to earning P ratio 35 है, बुक वैल्यू पर शेयर 7.41 है, प्राइस बुक एमआरपी इसका 6.64 है, प्राइस अर्निंग टीटीएम 23.75 है, आरओसी इसका 10.59, पीएटी मार्जिन 7.65, डिविडेंड 0.73 परसेंट का मिलता है और फेस वैल्यू वन रुपीज़ के। तो ये लगातार डिविडेंड देने वाली कंपनी है और फाइव आर के ऊपर काम करती है और मजबूती के साथ अपने खुद की बिजली का उत्पादन खुद करती है, अपने वेस्ट से बिजली बनाती है। तो आप देख लो ये कंपनी लगातार प्रॉफिट मेकिंग है। इनके ग्राफ को देखो आप, रिवेन्यू लगातार बढ़ रहा है। दिसंबर 2020 में 1303 करोड़ रुपीज़ का था, मार्च में बढ़कर 1345 करोड़ रुपये तक पहुंच गया, जून में 1482 करोड़ रुपये तक पहुंच गया, सितंबर में 1692 करोड़ रुपये तक रेवेन्यू पहुंच गया और दिसंबर 2021 में nine one thousand nine eighty crore रुपये तक पहुंच गया। तो पिछले दिसंबर से दिसंबर में देखो तो आप लगातार इनका रेवेन्यू बढ़ा है और तेज़ी से बढ़ रहा है। प्रॉफिट की बात करें तो दिसंबर 2020 में 112 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट था, मार्च में 76.45 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट, जून में 207 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट, सितंबर 2021 में 235 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट और इस दिसंबर में 211 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट। तो प्रॉफिट लगभग दुगना हो चुका है इस दिसंबर में पिछले दिसंबर से। तो आप देख लो कंपनी बिल्कुल पटरी पे है और जिस तरह से कंपनी का पोर्टफोलियो मजबूत है, कंपनी यान का मैन्युफैक्चरिंग तो करती है, साथ में कंपनी का केमिकल डिवीजन भी है और पेपर का डिवीजन भी है और कंपनी साथ में अब वॉशिंग पाउडर का निर्माण भी करती है। साथ में ये इनका इंडिया के अलावा एक्सपोर्ट का बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और अभी इन्होंने माई ट्राइडेंट डॉट कॉम के नाम से ऑनलाइन सर्विस भी शुरू कर दी। तो ऐसे में आपको ट्राइडेंट में दाव लगाना ही चाहिए और ये स्टॉक आपको मालामाल कर देगा। फ्रेंड्स मैं कहता हूँ आप ट्राइडेंट में सिर्फ पाँच साल के लिए इस स्टॉक को होल्ड करके रख लें, ये फाइव हंड्रेड को जाएगा और HFCL का टारगेट हमारा वन थाउजेंड का है। तो बिल्कुल ये दोनों स्टॉक आपको होल्ड करके रखने चाहिए। अब हम चलेंगे महिंद्रा सी आई ए की तरफ। ये कंपनी महिंद्रा ग्रुप की बहुत ही मजबूत कंपनी है और कंपनी आपको डिविडेंड देने जा रही है। कंपनी ने अपने डिविडेंड की डिक्लेयर कर दिया है। तो ये अनाउंसमेंट इन्होंने बाईस दो दो हज़ार बाईस को की थी। इसकी एक्स डेट रखी है तेरह चार दो हज़ार बाईस। तो बिल्कुल तेरह चार दो हज़ार बाईस के पहले अगर आपके पास शेयर है तो आपको डिविडेंड मिलने वाला है और डिविडेंड मिलेगा आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट का, यानी पर शेयर आपको ढाई रुपये का डिविडेंड देने वाली है कंपनी। तो बिल्कुल इसमें निवेश करें। महिंद्रा सी आई की बात करें तो आज इसकी प्राइस वन हंड्रेड सेवेंटी सेवन पर है, जहाँ पे वन पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिली। इसके प्रदर्शन को अगर देखें तो पिछले एक साल पहले इसकी प्राइस 151 पर थी, काफ़ी स्टॉक दौड़ा और 298 यानी 300 के आसपास गया था। अभी फिलहाल करेक्शन के दौर में, तो यहाँ पे आप दाव लगा सकते हैं अगर आप डिविडेंड चाहते हैं तो। और फ्रेंड्स हम बात करेंगे ड्यूकॉन इंफ्रा टेक्नोलॉजीज़ की। यह कंपनी आपको बोनस शेयर देने जा रही है, यानी कंपनी के 10 शेयर के ऊपर आपको एक शेयर मिलने वाला है। और ये इन्होंने अनाउंसमेंट किया अट्ठाईस फरवरी 2022 को। तो अगर आपके पास कंपनी के 10 शेयर तो उसके बदले में एक शेयर आपको बोनस मिलेगा और कंपनी मजबूत है।
प्राइस की बात करें तो twenty six point six five stock है, जहाँ पे फाइव परसेंट का लोअर सर्किट लगा। पिछले दिनों स्टॉक काफ़ी दौड़ा था। इसकी एक दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को प्राइस मात्र नाइन रुपीज़ थी और फिर काफ़ी ज़्यादा स्टॉक दौड़ा। ट्वेंटी नाइन तक हाई बनाई है, फिलहाल ये थोड़ा सा करेक्शन में है। जल्दी आप फिर से तेज़ी से दौड़ना शुरू करेगा तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं अगर आपको बोनस चाहिए तो। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और मेरी बात आप ध्यान से समझे। HFCL और ट्राइडेंट लिमिटेड आने वाले समय के बड़े मल्टीबैगर स्टॉक है और इस गिरावट में आपको मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए, इनमें दाव लगाना चाहिए, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके लगाए क्योंकि बाजार में अभी भी गिरावट की संभावना बनी हुई है। लेकिन ऐसे क्वालिटी स्टॉक में आपको निवेश करना ही चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस एक बार ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.